Hello students, welcome back in HORT 111 Fundamentals of Horticulture Lecture 18 Juvenility and Flower Bud Differentiation. Juvenility एक अवस्था कह लो या एक फेज है प्लांट की जो अंकुरण होने के बाद से लेकर जब तक कि वो प्लांट फ्लोवरिंग में नहीं आता, रिप्रोडक्टिव फेज में नहीं आता, उसके बीच की अवस्था जुवेनाइल फेज कहलाती है। Flower bud differentiation, flower bud differentiation जब फ्लावर का kaliyon ka banna, फूल वाली kaliyon ka banna, induction of flower buds are known as flower bud differentiation. Juvenility, a seedling passes through different stages in its life cycle. जो सीडलिंग होती है, जहाँ बीजू पौधा होता है, वो अपने जीवन में बहुत सी स्टेज से गुजरता है। These stages are embryonic growth, जब वो एम्ब्रियो छोटा होता है, बीज अंकुरण होता है, उसमें रेडिकल और प्लूमुल का निर्माण होता है, एम्ब्रियोनिक ग्रोथ। उसके बाद होती है उसकी juvenility. Juvenility होती है जब अंकुरण हो गया उसके बाद, ठीक है। एंड मैच्योरिटी, मैच्योरिटी जब उसमें फ्लावरिंग स्टार्ट होती है, मैच्योरिटी। उसके बाद होता है सेनेसेंस, जब वो कमज़ोर होना स्टार्ट हो जाता है, मतलब उसकी जो ग्रोथ होती है वो कम होना स्टार्ट हो जाती है, एक तरीके से कह लो कि डेथ की तरफ जा रहा होता है। और उसके बाद होती है डेथ, ठीक है। ये पौधे की कह लो कि एक प्लांट की अवस्थाएं होती हैं, embryonic growth, juvenility, maturity, senescence and death. Juvenility is a developmental stage in seedling plants during which it is unable to induce flowering. Juvenility पौधे की एक विकास में आने वाली अवस्था है जिसमें विकास हो रहा होता है जब तक कि वो फ्लावर इंड्यूस नहीं करता, फ्लावर पैदा नहीं करता। The length of juvenility varies between plants. जो juvenility की फेज होती है पौधे से पौधे तक की होती है। कह लो कि जो एनुअल्स होती हैं उनकी अलग होती हैं, कोई बाइनियल है तो उसकी अलग है, पेरिनियल है तो उसकी अलग है। पेरिनियल में भी हर प्लांट की अपनी अपनी जुवेनाइल फेज होती है। The annuals have very short, मतलब जो एनुअल होते हैं या वार्षिक पौधे होते हैं उनकी जो जुवेनाइल फेज होती है बहुत ही छोटी होती है। And perennial have long juvenile period, जो, जो पेरिनियल होते हैं, बहुवर्षीय होते हैं, उनकी बहुत ही लंबी जुवेनाइल फेज होती है। Juvenile period of some plants, जैसे रोज़ है, गुलाब 20 से 30 दिन की होती है। ग्रेप्स अंगूर के अंदर लगभग एक साल की जुवेनाइल पीरियड होता है। एप्पल के अंदर 4 से 8 साल का होता है। मैंगो के अंदर 5 साल का होता है। सिट्रस के अंदर 5 से 10 साल। जो ये जुवेनाइल फेज है ये है कि इसके जैसे ग्रेप्स है तो एक साल बाद लगभग फल देना या इसमें फूल आने स्टार्ट हो जाते हैं जब उसकी शाखाएं मैच्योर हो जाती हैं तो, ठीक है। सिट्रस है तो फाइव से टेन, कुछ किस्मों के अंदर टेन ईयर के बाद देता है ये फल, फलन में आता है, और कुछ के अंदर ये थ्री टू फोर के अंदर आ जाता है। ओकरा है फोर्टी फाइव डेज है, बनाना है वन ईयर, टोमेटो ब्रिंजल के अंदर सिक्सटी डेज होते हैं क्योंकि ये एक एनुअल एनुअल है, ठीक है। कुकुम्बर एटी डेज के अंदर ये फलन में आता है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ juvenility, गुण क्या है juvenility के, भाई कैसे पता चलेगा कि अभी पौधा जुवेनाइल फेज में है। पहला तो है leaf form, leaf is vigorous in juvenile phase. जो पत्तियां होती हैं जुवेनाइल फेज के अंदर थोड़ी बड़े साइज की और बड़ी बड़ी पत्तियां होती हैं। Leaf morphology also differ in juvenile phase of some plants like acacia species. और कुछ पौधों के अंदर ये बाई बाइपनेट पाई जाती हैं जब वो जुवेनाइल फेज के अंदर होते हैं तो, ठीक है। मॉर्फोलॉजिकली कह लो, संरचनात्मक तरीके से वो अलग होती हैं पत्तियां जब वो मैच्योर होगा उससे। Growth form, juvenile shoot growth appear whip like, मतलब एक चाबुक की तरह कह लो, जहाँ ये कह लो कि मोटी चमड़ेदार होती हैं। The shoot grow parallel to main stem, और जो शाखाएं होती हैं वो तने के समांतर ग्रोथ करती हैं, जैसे वाटर स्प्राउट्स हो, इसको कभी-कभी वाटर स्प्राउट्स भी बोल देते हैं, जैसे सिट्रस के केस में या गुआवा के केस में जो भी शाखा ऐसे ग्रोथ करती है मैच्योर पौधे से तो उसे वाटर स्प्राउट्स का नाम दे दिया जाता है। पर जनरली जनरली जो छोटा पौधा होता है उसमें भी ऐसी ही ग्रोथ होती है, वो जल्दी जल्दी ग्रोथ करता है। प्रेजेंस ऑफ थॉर्न्स, और जो कांटे उसके ऊपर पाए जाते हैं जब वो जुवेनाइल फेज के अंदर होता है, कुछ स्पीसीज के अंदर जैसे एप्पल है, पियर है, सिट्रस की कुछ स्पीसीज के अंदर जब उसकी शाखाएं कच्ची होती हैं, मैच्योर नहीं हुई होती, तब उसके ऊपर कांटे की तरह कांटे पाए जाते हैं, मतलब ठीक है, तो बड़े बड़े कांटे, और जैसे ही वो मैच्योर हो जाते हैं वो कांटे खत्म हो जाते हैं। Leaf retention in juvenile phase plant do not fall leaf throughout the year. Juvenile phase के अंदर पत्तियां कभी भी पत, पौधा पतझड़ में नहीं आता, जब पत्तियां नहीं, पूरी की पूरी पत्तियां नहीं झाड़ता। Whereas in falls and adult phase and maturation phase, जबकि वो जब मैच्योर हो जाता है, या कह लो कि वो फलन में आ जाता है, उस समय वो पत्तियां झाड़ता है, ठीक है। लीफ रिटेंशन मतलब लीफ पत्ती बहुत ही आ, उसके साथ बहुत उनकी रिटेंशन बहुत ज़्यादा होती है, स्ट्रेंथ अच्छी स्ट्रेंथ के साथ जुड़ी हुई रहती हैं, वो गिरती नहीं है पत्तियाँ, ठीक है। लीफ रिटेंशन से मतलब है। Root emergence in propagation use juvenile phase plant parts the root emergence faster than mature portion of plants. जो रूट इमरजेंस होता है, अगर अपने किसी पौधे की प्रोपोगेशन के अंदर कह लो, जैसे कलम लेते हैं, तो जुवेनाइल फेज वाले पौधे से अगर अपने कलम लेंगे तो उससे जड़ों का निर्माण बहुत जल्दी होगा, जड़ें जल्दी जल्दी निकलेंगी। अगर अपने ऐसे पार्ट को लेंगे जो मैच्योर हो चुका है जुवेनाइल फेज से बाहर, उसकी कलम लेंगे तो उससे जड़ें जुवेनाइल फेज वाली कलम की तुलना में धीरे निकलेंगी।
नेक्स्ट अपना इसी में टॉपिक है flower bud differentiation. Flower bud differentiation से पहले अपने को फ्लावर से पहले बड के बारे में जानना होगा। बड या kali kya hoti hai। A bud is a immature shoot system which is often surrounded by protective scale leaves. जो बड होती है वो एक कच्ची शाखा है, ये कह लो कि एक शाखा है, ठीक है, जो ग्रो अभी नई नई बनी है, जो कि एक प्रोटेक्टिव स्केल या सुरक्षात्मक शल्क पत्तियों या शल्क जो लीव्स पाई जाती हैं उनसे कवर की हुई रहती है, घिरी हुई रहती है। The bud develop into a lateral branches. जो बड होती है, कली होती है, ठीक है, वो एक शाखा के रूप में विकसित हो, लेटरल शाखा जो भी होती है, सहायक शाखा कह लो, ठीक है, या फिर एक फूल के रूप में विकसित हो सकती है, या एक इन्फ्लोरेसेंस के रूप में विकसित हो सकती है। और फ्रूट प्रोडक्शन के लिए या फलों के उत्पादन के लिए इनका फ्लावर के, फ्लावर के रूप में बदलना या इन पुष्पक्रम के रूप में बदलना बहुत ज़रूरी होता है। इसी फ्लावरिंग की कुछ स्टेजेस होती हैं, डेवलपमेंट स्टेज होती हैं कि जब वो पुष्प वाली कलियों का निर्माण होता है। पहली है flower bud differentiation. It is also known as flower induction. Flower का इंडक्शन होना, निकलना फ्लावर का, ठीक है। For bud differentiation to occur there is enhanced cell division in the central zone below the apical part of the meristem. Meristem के जो एपिकल पार्ट के नीचे, ठीक है, वहाँ पे जो उसका मध्य भाग होता है वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा मात्रा में सेल डिवीज़न होना स्टार्ट हो जाता है, कोशिका विभाजन होना स्टार्ट हो जाता है। इसी कोशिका विभाजन के कारण due to cell division there is differentiation of parenchyma cell, और इसी कारण जो पेरेन्काइमा सेल्स होती हैं, पेरेन्काइमा कोशिकाएं होती हैं, उनमें विभेदन होना स्टार्ट हो जाता है, विच सराउंडेड, जो कि मेरिस्टेम को घेर के रखती हैं, इनटू फ्लावर प्रीमोर्डिया, और इनटू वो उसको कन्वर्ट कर देती हैं इनटू फ्लावर प्रीमोर्डिया के रूप में। इनिशिएशन होता है श्री गणेश कह लो। In second initiation of flower formation takes place. इसके बाद दूसरा इनिशिएशन होता है, शुभारंभ होता है पुष्प का फॉर्मेशन का, फल फूल के बनने का। थर्ड स्टेज होती है फ्लावर डेवलपमेंट की, जो it includes length of time from induction to bloom. मतलब जब इंडक्शन हुआ, फ्लावर का श्री गणेश हुआ, उससे लेके ब्लूम, ब्लूम होता है उस पुष्प का एंथेसिस होना, जहाँ उस पुष्प का पहली बार खिलना, ठीक है, उस टाइम तक की जो बीच की लेंथ है वो फ्लावर डेवलपमेंट में आती है। During this period the flower is generally receptive to pollination, और इसी दौरान जो पुष्प होता है वो रिसेप्टिव होता है, मतलब उसकी जो स्टिग्मा होती है वो रिसेप्टिव होती है पोलिनेशन के लिए, परागण के लिए।
Opening of flower anthesis is the final stage of development. जो एंथेसिस होती है, यानी कि कह लो कि first time opening of any flower, जब किसी पुष्प का पहली बार खिलना एंथेसिस कहलाता है, पुष्पन कहलाता है, तो वो डेवलपमेंट की, फ्लावर डेवलपमेंट की लास्ट स्टेज होती है। A flower is a modified reproductive shoot. जो पुष्प होता है वो एक आ, कह लो कि रिप्रोडक्टिव शूट है, एक शाखा है, रिप्रोडक्टिव शाखा है, मॉडिफाइड है जो। Basically a stem which with an apical meristem that gives rise to leaf primordia. ठीक है, ये एक बेसिकली एक जो स्टेम है विच एपिकल मेरिस्टेम जो होती है वो लीफ प्रीमोर्डिया में रूपांतरित हो जाती है। जैसे इसमें कुछ पार्ट दिए हुए हैं Flower bud के, जैसे ऊपर ऊपर दिया हुआ है लीफ प्रीमोर्डियम, जिसको मैंने अभी तक मैं पढ़ा रहा था लीफ प्रीमोर्डियम, और उसके बाद एपिकल मेरिस्टेम जो बिल्कुल मेरिस्टेम होता है, बिल्कुल सेंट्रल वाला पार्ट। ठीक है, इसके अलावा नोड्स होती हैं, फिर इंटरनोड्स, दो नोड्स के बीच की जो दूरी इंटरनोड्स, फिर बड जो कली है बड प्रीमोर्डियम, इसके अलावा वैस्कुलर टिश्यूज जैसे जाइलम फ्लोएम, इसके अलावा पिथ पाया जाता है, कोर्टेक्स होता है। ठीक है, ये, ये आपने दूसरी पिक्चर में आप एक्चुअल में जो बड है वो देख सकते हो, कुछ की काट के उसको दिखाया गया है। Flower bud differentiation and flowering in some important fruit crops. जो Flower bud differentiation होता है बहुत सी फसलों के अंदर बहुत पहले हो जाता है, उसके बाद वो कलियों के रूप में या पुष्पन पुष्प के रूप में विकसित होती हैं। जैसे एप्पल है, जून जुलाई के अंदर ही Flower bud differentiation हो जाता है और जब नेक्स्ट स्प्रिंग आता है तो उसमें जहाँ कह लो कि बसंत के अंदर, अगले बसंत के अंदर वो पुष्पन में आता है, फ्लावर ओपन होते हैं। पीच के अंदर भी जून जुलाई के अंदर होता है और नेक्स्ट स्प्रिंग के अंदर उसमें भी पुष्पन होता है। पियर है उसमें भी जुलाई अगस्त के अंदर होता है और नेक्स्ट स्प्रिंग के अंदर। आम के अंदर अक्टूबर में होता है और नेक्स्ट स्प्रिंग यानी कि फरवरी मार्च के अंदर, अभी जो फ्लोवरिंग का टाइम चल रहा है आम का, तो इससे थोड़ा सा पहले, सॉरी अभी तो फल बनने स्टार्ट हो गए, इससे थोड़ा सा पहले फ्लोवरिंग स्टार्ट होती है इसमें। ठीक है, types of bud, simple bud मतलब जो कलियां होती हैं वो जनरली तीन प्रकार की होती हैं, सिंपल बड, मिक्स्ड बड और compound bud. Mixed bud it grow into vegetative shoot. जो मिक्स्ड बड सिंपल बड होती है वो एक वेजिटेटिव शूट के रूप में निर्मित होती है, मतलब एक शूट का निर्माण करती हैं ऐसी कलियां। ठीक है, इससे इन्हें लीफ बड भी कहा जाता है। It is also known as leaf bud. Leaf का जो कली है उसे पत्ती कली कहा जाता है और वेजिटेटिव शूट का निर्माण करती है, एक शाखा का निर्माण करती है। Mixed bud it grow into a shoot with a flower, और जो मिक्स्ड बड होती हैं ये एक शूट के साथ साथ एक फूल का निर्माण करती हैं। It is also known as flower bud, और इनको Flower bud कहा जाता है। मिक्स्ड के अंदर मतलब दोनों ही ग्रोथ करते हैं, शूट और विद ए फ्लावर, एक फूल के साथ।
Compound buds, it grow into both leaves and flowers. और जो कंपाउंड बड होती है वो पत्ती के रूप में और फ्लावर के रूप में, दोनों के रूप में ग्रोथ करती है, बढ़ती है। Factors influencing flower bud differentiation, जो फैक्टर हैं, कारक हैं जो Flower bud differentiation को प्रभावित करते हैं, कौन कौन से हैं? पहले है इंडोजेनस फैक्टर्स, जैसे कार्बन नाइट्रोजन रेशियो, ठीक है, कार्बन नाइट्रोजन रेशियो जैसे high ratio of carbohydrate to nitrogen favour flowering. जो हाई रेशियो होता है नाइट्रोजन का कार्बोहाइड्रेट की तुलना में फ्लोवरिंग को इंड्यूस करता है, मतलब फ्लोवरिंग को बढ़ाता है। In young plants heavy application of nitrogen which lower C N ratio delay flowering. अगर अपने प्लांटेशन है, अपनी कोई फील्ड है, उसमें अपने बहुत ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र दे देते हैं जो कि सी एन रेशियो को लोअर कर देते हैं, कार्बन नाइट्रोजन रेशियो को कम कर देते हैं, जिससे कि जो फ्लोवरिंग होती है वो लेट होती है, फ्लोवरिंग कम होती है, ये कह लो डिले कर देता है उससे। The plant which are old, जो कि बूढ़ा होता है, वीक कमज़ोर होता है, having higher C N ratio flowering flowers heavily. और जो पुराने पेड़ होते हैं, जो कमज़ोर होते हैं, उनमें फ्लोवरिंग ज़्यादा होती है क्योंकि उसमें सी एन रेशियो ज़्यादा होता है। With respect to C N ratio there में फोर सिचुएशंस हो सकती हैं, चार सिचुएशन हो सकती हैं सी एन रेशियो के ऊपर। High nitrogen and low carbohydrate, अगर नाइट्रोजन ज़्यादा है और कार्बोहाइड्रेट कम है तो फ्लावर फॉर्म्स और फ्लावर का निर्माण होगा, ज़्यादा कलियां बनेंगी, पुष्प कलियां ज़्यादा बनेंगी। High nitrogen and enough carbohydrate तो भी फ्लावर फॉर्मेशन होगा, फ्लावर का निर्माण होगा, मतलब काफ़ी मात्रा में कार्बोहाइड्रेट भी है और बहुत ही ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन है। उसके बाद तीसरी है मॉडरेट नाइट्रोजन, मध्यम से मात्रा में नाइट्रोजन है एज वेल एज कार्बोहाइड्रेट, बराबर सा दोनों का है। Good growth and mounded flower formation, मतलब अच्छी ग्रोथ भी होगी पौधे की, वेजिटेटिव ग्रोथ भी होगी और रिप्रोडक्टिव ग्रोथ भी अच्छी होगी, मतलब दोनों अगर बराबर में है तो। Low nitrogen and high carbohydrate formation of only few buds, अगर नाइट्रोजन कम है और कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है तो पुष्प कलियों का निर्माण तो होगा पर कम मात्रा में पुष्प कलियों का निर्माण होगा, बहुत ही कम मात्रा में बनेगी। जीन्स सेकंड होता है जो इंडोजेनस है, मेथड इंडोजेनस फैक्टर उनमें gene. When plant undergo phasic changes from juvenile to adult, जब वो पौधा जुवेनाइल से एडल्ट फेज के अंदर जाता है तो एक इफल जीन सिंथेसाइज्ड होता है जो कि The gene is responsible for truncating juvenile and adult phase which induce early flowering, जो कि जो जुवेनाइल फेज होता है उसको कट कर देता है, उसको छोटा कर देता है और पौधा एडल्ट फेज में चला जाता है और जिससे कि फ्लोवरिंग जल्दी हो जाती है। ठीक है, मतलब जब पौधा चेंज कर रहा होता है, juvenile phase to adult phase में जा रहा होता है, उस टाइम एक जीन का निर्माण होता है, एक जीन का सिंथेसाइज्ड होता है, बनता है उसके अंदर एल्फ, ठीक है, जो कि जुवेनाइल फेज को छोटा कर देता है। जुवेनाइल फेज के अंदर फ्लोवरिंग नहीं होती, मैंने पहले भी बताया था, ठीक है, तो एडल्ट फेज में भेज देता है उसको, जिससे कि उसमें फ्लोवरिंग स्टार्ट हो जाती है। इसके अलावा जो जुवेनाइल फेज है उस समय एक एच एस टी, या इसको हस्टी जीन कहते हैं, जो जुवेनाइल फेज को प्रमोट करता है। अगर इसका सिंथेसाइज ज़्यादा होता है, ये जीन ज़्यादा बनता है उस टाइम, तो ये जुवेनाइल फेज को प्रमोट करता है, जुवेनाइल फेज में रहता है प्लांट, फ्लोवरिंग में नहीं आता। एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी हैं जो Flower bud Differentiation को प्रभावित करते हैं, जैसे टेम्परेचर है। Temperature is main environmental factor which is associated with flowering. ठीक है, तापमान सबसे एक मेन फैक्टर है एनवायरनमेंट का, जलवायु का, जो फ्लोवरिंग को प्रभावित करता है। Due to availability of a particular temperature in the spring season, flowering occur at the same time each year. हमेशा तुमने देखा होगा ज़्यादातर पौधों के अंदर जो फ्लोवरिंग होती है, भले वो टेम्परेट है या सब ट्रॉपिकल है, उनमें फ्लोवरिंग स्प्रिंग सीजन के अंदर आती है, क्योंकि उस समय एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पौधे को मिल चुका होता है और वो हमेशा उसी समय फ्लोवरिंग में पौधा आता है उस टेम्परेचर के कारण। Exposure to plant to low temperature favour flowering, क्योंकि उस समय उससे पहले प्लांट एक्सपोज हो चुका होता है कम तापमान के अंदर, तभी तो उसके बाद स्प्रिंग आता है, सर्दी के बाद स्प्रिंग आता है। ठीक है, तो biennial plants like carrot, celery, cauliflower, cabbage, turnip etcetera up to expose to zero to ten degree Celsius temperature come into flowering. और जो बाइनियल यानी कि जो द्विवर्षीय पौधे होते हैं, जैसे कैरेट है, गाजर, सेलरी है, कॉलीफ्लावर, ठीक है, फूल गोभी, पत्ता गोभी, टर्निप होता है, शलजम, ये जब दस जीरो से लेकर दस डिग्री तापमान के अंदर आते हैं तो ये फ्लोवरिंग में आते हैं। ठीक है, this is known as vernalization. इस प्रोसेस को वर्नलाइजेशन कहते हैं, मतलब जीरो तापमान के अंदर उसको थोड़े टाइम रख देना जिससे उसमें फ्लोवरिंग स्टार्ट होना, ये प्रोसेस वर्नलाइजेशन कहलाता है। और इसको कभी-कभी अगर कम तापमान पे रखते हैं तो इसे ज़्यादातर जो जाना जाता है वो चिलिंग रिक्वायरमेंट कहते हैं। These plants low temperature requirement is commonly known as chilling requirement. ठीक है, उनको कम तापमान पे रखना। जनरली जो पौधे होते हैं उन्हें जीरो सेवन डिग्री से कम तापमान पर पौधे के हिसाब से वैसे तो चार से साठ दिनों तक की आवश्यकता होती है, मतलब उस चार से साठ दिन तक तापमान सात डिग्री से कम रहना चाहिए, तब उन पौधों की चिलिंग रिक्वायरमेंट पूरी होती है। अलग-अलग पौधे की अलग-अलग चिलिंग रिक्वायरमेंट होती है।
ठीक है। Photo period, some plants flowering only when their photoperiodic requirement is fulfilled. ठीक है, चलो मैं इससे पहले बताता हूँ चिलिंग रिक्वायरमेंट। चिलिंग रिक्वायरमेंट जैसे एप्पल है, एप्पल की लगभग 1500 हॉर्स होती है, 1500 घंटे उसको सेवन डिग्री से कम तापमान के चाहिए होते हैं। एप्पल पियर की भी लगभग सेम सेम है, 800 के आस से लेके 1500 तक होती है, वैसे वैरायटी के हिसाब से भी चेंज होती रहती है। ठीक है, तो फोटो पीरियड क्या होती है? Photo period, some plants flowering only when their photoperiodic requirement is fulfilled. कुछ पौधों के अंदर जब उनकी फोटो पीरियडिक रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है तो वो फ्लोवरिंग में आ जाते हैं। According to photo period plants are categorize into three broad categories as under. उसको तीन डिवाइड किया जाता है, तीन कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया जा सकता है। पहला है लॉन्ग डे प्लांट, एलडीपी भी बोल देते हैं। Flowering occur only if day length is twelve hour और मोर देन ट्वेल्व हॉर, मतलब कम से कम बारह घंटे या इससे ज़्यादा टाइम लाइट रहती है। ठीक है, तो जब दिन की अवधि हो रहती है, यानी कि सूरज जितनी देर ज़्यादा देर रहेगा बारह घंटे से, तो इनमें फ्लोवरिंग होती है। और शॉर्ट डे जिनमें बारह घंटे से कम दिन की लेंथ के अंदर वो फ्लोवरिंग में आते हैं। ठीक है, शॉर्ट डे प्लांट्स। और डे न्यूट्रल जिन पे फोटो पीरियड का कोई फर्क नहीं पड़ता, भले ही वो डे लेंथ ज़्यादा है भले ही वो कम है, तो ये डे न्यूट्रल प्लांट्स कहलाते हैं। Light, light intensity, duration as well as quality influence bud differentiation and flowering. Light intensity, ठीक है, और ड्यूरेशन उसकी कितनी अवधि तक रहती है, ड्यूरेशन तो आपने पढ़ ही लिया फोटो पीरियड के अंदर, और इंटेंसिटी भी और उसकी जो क्वालिटी है वो भी फ्लोवरिंग को प्रभावित करती है। Plant receive high light intensity flower properly than low light ones. मतलब अगर लाइट बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी होती है, बहुत ज़्यादा पड़ती है, तो वो ज़्यादा क्या कहते हैं कि फ्लोवरिंग में आता है एज टू जो कम लाइट के अंदर रहते हैं उनकी तुलना में। ठीक है, ज़्यादा लाइट वाले पौधे उसमें फलन ज़्यादा होता है, लाइट में ज़्यादा लाइट में ज़्यादा फलन होता है। जैसे कि आप एग्जांपल ले सकते हो, जो आउटर ब्रांचेज होती हैं फ्रूट प्लांट की, उनमें फलन ज़्यादा होता है इनर की तुलना में, जो अंदर की शाखाएं हैं उनकी तुलना में। द रेड लाइट, जो सनलाइट होती है रेड लाइट, वो फ्लोवरिंग को ज़्यादा प्रमोट करती है, क्वालिटी वाइज देखा जाए तो ज़्यादा प्रमोट करती है, और जो दूसरी लाइट है उनकी तुलना में वो इनहिबिट करती है। वैसे उसकी जो फ्लोवरिंग होती है उसको इनहिबिट करती है, फ्लोवरिंग होने नहीं देती। ठीक है, इसलिए क्वालिटी भी उस चीज़ को, फ्लोवरिंग को प्रभावित करती है। इसके अलावा मेंटेनेंस फैक्टर्स हैं, जैसे न्यूट्रिएंट्स है, न्यूट्रिएंट्स भी डिसाइड करते हैं वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव ग्रोथ को, जैसे नाइट्रोजन है, इसके अलावा फास्फोरस है, इसके अलावा बहुत से और भी हैं जो न्यूट्रिएंट उसकी जो Flower bud differentiation है या फ्लावर का बनना है कलियों का, उनको प्रभावित करते हैं। जैसे नाइट्रोजन है, अगर ये नाइट्रोजन ज़्यादा देते हैं तो क्या होता है कि उसकी पौधे की वेजिटेटिव ग्रोथ ज़्यादा होती है और फ्लावरिंग कम होती है। इसके अलावा फास्फोरस भी वर्क करता है, जैसे प्रोटीन सिंथेसिस का करता है, सेल डिवीजन होता है। इसके अलावा पोटास ट्रांसलोकेशन किया करता है, ये शुगर का पोटाश है जो ट्रांसलोकेशन ऑफ शुगर, शुगर जो कार्बोहाइड्रेट है उसका ट्रांसलोकेशन में भी सहायक है, ठीक है। इसके अलावा मॉइस्चर है, non availability of moisture extend the time of flower bud differentiation. अगर मॉइस्चर या नमी पर्याप्त मात्रा में नहीं है या कमी है तो Flower bud differentiation एक्सटेंड हो जाता है, जहाँ कह लो कि पाउज हो जाता है कुछ टाइम के लिए, आगे चला जाता है। Flower primordia is less in water deficient conditions, जो फ्लावर प्रीमोर्डिया होता है वो कम बनता है जहाँ पे पानी की कमी होती है ऐसी अवस्थाओं में। Thank you.